महिलाओं के लिए विज्ञान, स्वास्थ्य एवं पोषण। अब आप सुनेंगे हमारा विशेष कार्यक्रम। ये कार्यक्रम राष्ट्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी संचार परिषद, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग, भारत सरकार द्वारा उत्प्रेरित एवं समर्थित है और इसे कुमाऊंवाणी सामुदायिक रेडियो द्वारा तैयार किया गया।
नमस्कार, आप सब सुन रहे हैं इस वक्त 90.4 मेगाहर्ट्ज़ में कुमाऊं वाणी अपने रेडियो साथी रितु आर्य के साथ में। और आज मैं बात करने के लिए जा रही हूँ मासिक चक्र यानी माहवारी के संबंध में। आज शामिल हैं डॉक्टर ज्योत्सना कुनियाल जी, इसके संबंध में हम बातचीत करेंगे। तो सबसे पहले मैं डॉक्टर साहब का बहुत बहुत स्वागत करना चाहती हूँ रेडियो कुमाऊं वाणी में। नमस्कार मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका रेडियो कुमाऊं वाणी में।
धन्यवाद ऋतु।
जैसे कि मैम आज मैं बात करने के लिए जा रही हूँ माहवारी के संबंध में, जो कि एक महिला में होने वाली एक प्राकृतिक इसे हम कह सकते हैं। तो मैम इसके बारे में मैं जानना चाहूँगी। सबसे पहले तो हम यही जानेंगे कि माहवारी आखिर क्या है।
माहवारी को जैसे कि हम गांव की भाषा में बोल सकते हैं या लेमन लैंग्वेज, एक सरल भाषा में माहवारी या मासिक चक्र जिसे कहते हैं।
जी।
मासिक चक्र एक वो चक्र हुआ जिसमें कि महिलाओं के अंदर एक उम्र में, मतलब 12 से ये उम्र में शुरू होता है, 12 के बाद में भी होता है उम्र के हिसाब से। तो ये एक ऐसा चक्र है जो हर महीने कन्याओं को एक महीने के अंतराल में योनि के द्वारा जो रक्त स्राव होता है, इसको हम कहते हैं मासिक चक्र या माहवारी।
बिल्कुल मैम, इसी के साथ ये भी जानना चाहूँगी, एक लड़की को माहवारी कितनी उम्र से शुरू होती है लगभग?
पहले तो ऐसा माना जाता था कि 13-14 की उम्र में, लेकिन जैसे जैसे समय का युग प्रधानता का जो होता है, युग प्रधान भी समय भी होता है, खान पान आपके वातावरण का संबंध कैसा है, तो अब जो है कई बच्चों के अंदर खाना पीना, खान पान और अपने उसके व्यवहार, आचार व्यवहार के हिसाब से 12 साल 11 साल से भी कन्याओं को या लड़कियों को माहवारी शुरू हो जाती है।
जी। जी मैम। मैम जैसे कि माहवारी के दौरान रक्तस्राव कितने दिन तक होता है ज़्यादातर अगर हम देखें तो?
अकॉर्डिंग टू मेडिकल साइंस जैसे हम कहेंगे, चिकित्सा उसके हिसाब से माहवारी को कम से कम 3 से 4 दिन और कभी कभी इसका समय 5 दिन भी हो सकता है, लेकिन 5 दिन के बाद इसका समय थोड़ा सा ज़्यादा माना जाता है।
जी।
तो 3 से 5 दिन का समय ये ऑप्टिमम टाइम होता है जो कि रक्तस्राव होता है इसमें।
बिल्कुल मैम, कभी कभी देखा गया है बहुत सारी महिलाओं में कि 5 से ज़्यादा दिन भी होता है, कभी कभी 6-7 दिन भी हो जाता है, 10 दिन तक भी होता है। तो मैम इसका क्या कारण हो सकता है, ऐसा क्यों होता है?
देखिए, ये वैसे नॉर्मल फिजियोलॉजी माना जाएगा बॉडी में इसको, जैसे आपने एक प्राकृतिक वर्ड बोला था, ये प्राकृतिक को हम फिजियोलॉजी से आप समझ लीजिए इसको।
जी।
नॉर्मल एक प्राकृतिक, ये भगवान ने प्रकृति के द्वारा बनाई गई ये चक्र है, ये माहवारी चक्र। इसमें 3 से 5 दिन का अंतराल ही परमात्मा के द्वारा या प्रकृति के द्वारा इसको महिलाओं को दिया गया। लेकिन कभी कभी अगर ये ज़्यादा होता है तो कुछ जिसके कारण, यानी कि इनको हार्मोन्स कहते हैं, जिसकी वजह से ये हमारे रक्तस्राव होता है, योनि से रक्तस्राव होता है या माहवारी होती है, इसके ऊपर नीचे असंतुलन की वजह से, डिसबैलेंस से कहते हैं, उसकी वजह से ये इसके दिन बढ़ भी जाते हैं और कम भी हो जाते हैं।
जी। और मैम जैसे कि आपने बताया कि 11 साल से या फिर हम 12 साल से कहें कि महिलाओं को माहवारी शुरू हो जाती है, लेकिन देखा गया है कि जब शुरुआत में माहवारी होती है उसके बाद कई महीनों तक का वो नहीं भी होती है। अक्सर मैंने बहुत लोगों के मुँह ऐसा सुना है। तो ऐसा क्यों होता है मैम कि बीच में जो 5-6 महीने हैं वो गायब क्यों हो जाते हैं?
वो शुरुआत में वही कारण मैंने बताया, हार्मोन जिसे कहते हैं, जो ईस्ट्रोजन हार्मोन्स वगैरह होते हैं, जिनकी वजह से हमारी लड़कियों के अंदर, महिलाओं के अंदर सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टरिस्टिक जिसे कहते हैं, जैसे उनका स्तन का बढ़ना, उनकी जो है योनि से स्राव, रक्तस्राव, जो माहवारी है, और मेच्योरिटी है, ग्रोथ है बॉडी की, है ना, ये सब चीज़ें होती है। तो ये सब हार्मोन्स की वजह से होती है। ये प्रश्न आपका बार बार आएगा, इसलिए मैं इसको पहले ही क्लियर कर देती हूँ। ये हार्मोन जैसी चीज़ हमारी, जैसे रसायन जिसे हम कह सकते हैं, वो हमारे कुछ शरीर के अंदर निकलते हैं, नेचुरली प्राकृतिक निकलते हैं, जिसकी वजह से ही तो लड़की बाद में लड़की और लड़के के अंदर अंतर हमें मालूम पड़ता है। तो इसको हम हार्मोन्स कहते हैं। तो लड़कियों के अंदर जो हार्मोन्स निकलते हैं उसकी वजह से ये माहवारी या स्तन का बढ़ना या अंदर से जो बच्चादानी का तैयार होना, ये सब होता है। ऐसे ही पुरुषों, इसी के विपरीत हम पुरुषों के अंदर बोलते हैं, उसके अंदर दूसरे हार्मोन्स निकलते हैं। इसको मेरे को क्लैरिफाई करना बहुत ज़रूरी है, स्पष्ट करना बहुत ज़रूरी है। तो पुरुषों के अंदर जो निकलता है तो पुरुषों के लिए उससे पुरुषत्व उसका तैयार होता है, इससे जो होता है मातृत्व तैयार होता है। तो हार्मोन ये चीज़ होती है। तो हार्मोन्स के ऊपर और नीचे होने की वजह से ये कभी रक्तस्राव का दिन बढ़ जाते हैं, कभी कम हो जाते हैं। और जो प्रश्न अभी अभी आपने पूछा कि कुछ दिन 2-4 महीने तक नहीं होता, वो कारण वही होता है और ऐसा कोई विशेष कारण नहीं होता है।
हाँ।
और अगर फिर भी कहीं ज़्यादा होता है तो बाद में देखा जाता है कि हो सकता है कभी कभी उस यूट्रस में फाइब्रॉइड हो जाता है या ओवरीज में जो अंदर महिलाओं के लिए जो जिससे कि बाद में गर्भ की उत्पन्नता होती है, तो उसके अंदर कोई ना कोई विकार हो जाता है, तब तो हम बहुत समय तक उसका कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा। लेकिन अगर 3-4 महीने का अगर अंतराल होता है तो हम इसमें यही मानते हैं कि हार्मोन के डिसबैलेंस की वजह से ऊपर नीचे हो जाता है।
जी मैम। और मैम अक्सर सभी को सुनने में आता है कि माहवारी के दौरान पेट में बहुत दर्द होता है, किसी महिला को ज़्यादा होता है, किसी को कम होता है, तो मैम इसका क्या कारण होता है?
इसका भी वही मैंने इसीलिए थोड़ा पहले वाले प्रश्न के उत्तर में आपको इसीलिए स्पष्ट कर दिया था, सब वही कारण है।
<laughs> जी।
इसमें हार्मोन्स ऐसे निकलते हैं, तो कुछ हार्मोन्स कुछ लड़कियों के अंदर इस तरह से होता है कि उनकी फिजियोलॉजी के संग में वो मैच नहीं कर पाते हैं और उसको कुछ समय निकलता है।
बिल्कुल मैम, लेकिन ये तो रहा कि पेट में दर्द होता है जो कि सामान्य बात है, ये हम कह रहे हैं, लेकिन बहुत सारे लोग इसमें डाइक्लोविन है, पेन किलर है, इस तरह की दवाइयाँ इस्तेमाल करते हैं।
हम्म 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 हम्म।
तो क्या इसके लिए कोई ऐसी दवा है जो सिर्फ माहवारी के दौरान दर्द में ही ली जाए?
नहीं, जो नॉर्मल सारे उधर शूल के लिए यानी कि पेट दर्द के लिए लिया जाता है दवाई, तो वही ली जाती है, डाइसाइक्लोमिन जैसे आपने कहा था उसी तरह की दवाई ली जाती है। इसके लिए अलग से कोई दवाई नहीं बनती कि हम कहें, नाम अलग अलग हो सकता है कंपनियों का, लेकिन दवाई की जो कंपोजिशन है, जो केमिकल है, वो सेम रहता है।
क्योंकि मैम अक्सर ये भी सुनने में आता है, मैं अगर महिलाओं की बात करूं गांव में, कि ये डाइक्लोविन अगर हम लेते हैं तो इससे पेट में कहीं नुकसान न हो जाए, इसीलिए मैं ये सवाल आपसे मैंने किया था।
नहीं, ऐसा तो गलत भ्रांति है, ऐसा कुछ नहीं। जैसे हम किसी किसी महिलाओं को या लड़कियों को हम मेफ्टाल देते हैं, मेफेनिक एसिड देते हैं, किसी को हम डाइसाइक्लोमिन देते हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि इसको कितने दिन खाती है लड़की, 3 या 4 दिन खाती है जितने दिन दर्द होता है, तो ऐसा मेरे को नहीं लगता कि कोई ऐसा विकार होता है उससे।
हाँ।
कभी कभी एसिडिटी जरूर हो जाती है, जिसे कहते हैं अम्लपित्त जिसे कह सकते हैं, वो हो सकता है, लेकिन ऐसा कोई विकार नहीं होता है।
जी। मैम, कभी कभी ये भी होता है कि कई महिलाओं का बीच बीच में माहवारी रुक जाती है, अगर लगातार 2 महीने हो रहा है तो 1 महीना बीच में छोड़ के भी होता है, तो इसका क्या कारण हो सकता है?
अगर इस तरह की बात है तो पहले पूछना पड़ेगा बालिका है या शादीशुदा है।
जी।
अगर बालिका है और इस तरह का कुछ बात नहीं है तब तो फिर इसका मतलब सीधा सीधा है कि हार्मोनल, और हार्मोनल तो खैर तब भी है शादी के बाद भी, लेकिन वो हार्मोनल प्रेगनेंसी से मतलब बच्चा गर्भ स्थापन से गर्भधारण नहीं कर रखा है उसमें।
हाँ।
और लेकिन कई बार अगर माहवारी का गैप हो जा रहा है, रुक जा रही है शादीशुदा महिलाओं में, तो उस समय पे ये हो सकता है कि उसने उसका कंसेप्शन यानी प्रेगनेंसी या पेट में गर्भ आ चुका है, ये भी कारण हो सकता है। मैं ये नहीं कह रही हूँ यही होगा, फिर वही हार्मोन ही है भाई, जो हार्मोन, एक हार्मोन होता है जिससे माहवारी आती है, एक हार्मोन होता है जिससे गर्भ धारण होता है, तो ये वाले में ऐसा हो सकता है। और हाँ, अगर कुछ कन्याओं में अगर बहुत समय तक नहीं हो रहा है और हार्मोनल प्रॉब्लम नहीं आ रही तो उसको एक बार अल्ट्रासाउंड जैसी चीज़, पेट का जिसे एक्सरे कहते हैं, वो करवा लेना चाहिए। कई बार क्या होता है फाइब्रॉइड वगैरह भी हो जाता है, तो इसलिए इसको भी ये नहीं, उसको इग्नोर नहीं करना चाहिए कि ऐसा हो रहा है तो छोड़िए हार्मोन ही हार्मोन का कारण है, ऐसा भी नहीं है। एक अच्छे से किसी स्त्री विशेषज्ञ को दिखा करके पता कर लेना चाहिए, क्योंकि वो फिर खोलने की दवाइयाँ भी देती हैं। अगर उससे दवाइयाँ खा करके माहवारी शुरू हो जाती है, इसका मतलब तो हार्मोनल है, अगर उसके बाद में नहीं हो रही तो उसको एक अल्ट्रासाउंड वगैरह करा करके देख लेना चाहिए। कई बार ग्रंथियां, फाइब्रॉइड, सिस्ट वगैरह वगैरह चीज़ें हो जाती हैं।
जी मैम। मैम अक्सर जैसे कभी कोई बच्चा नहीं चाहते हैं, इसके लिए वो दवाइयों का इस्तेमाल करती हैं, तो क्या मैम इन दवाइयों से भी माहवारी पर कोई फ़र्क पड़ता है?
हाँ, बिल्कुल पड़ता है, उससे फ़र्क ये पड़ता है। अगर सिस्टम से आपने पूरे 21 दिन की गोलियां होती हैं और फिर 3-4 दिन छोड़ना पड़ता है उसको, फिर 5वें दिन से फिर आपका माहवारी जो होती है वो लगातार आ जाती है। उससे यही होता है कि कुछ कुछ महिलाओं में बहुत ज़्यादा अत्यधिक रक्तस्राव होने लग जाता है, और ऐसे कोई बहुत ज़्यादा हार्मोन में फ़र्क नहीं पड़ता है। यही होता है कि थोड़ा सा ब्लीडिंग यानी रक्तस्राव ज़्यादा होने लग जाता है, और ज़्यादा समय लेने के बाद में उसको मतलब जैसे हम कह सकते हैं कि 2-1-2 साल लेने के बाद उसको रोक देना चाहिए, ब्रेक कर लेना चाहिए। लेकिन ऐसा ये कोई इस तरह का अभी तक तो कुछ नहीं आया है कि जिससे कोई बहुत विकार होता है या कोई इस तरह की बात होती है।
बिल्कुल मैम, ये तो रही माहवारी की तमाम आपने बातें बताई, और इसके साथ एक चीज़ और मैं पूछना चाहूँगी, एक महिला को सामान्यतः कितने साल तक माहवारी होती है?
अक्सर जो है माहवारी की जो उम्र स्टार्ट होने की शुरुआत होती है वो 11 या 12 साल से, उसको हम मीनार्क कहते हैं।
हाँ, हाँ।
और कम उसमें जो पुस्तकों में या जो हम लोगों ने पाया गया है, जो रोज़ के प्रैक्टिस में हम देखते हैं, तो 45 से 50 साल की उम्र में बंद हो जाता है। लेकिन अगर इससे ज़्यादा अगर नहीं बंद हो रहा है तो ज़रूर एक बार स्त्री रोग विशेषज्ञ को दिखा करके एक बार कंसल्ट ज़रूर कर लेना चाहिए।
जी।
तो यानी 11 साल से लेकर के 45 साल, 45, 45 से 50 साल तक की उम्र होती है जिस इस बीच में माहवारी होनी चाहिए, लगातार होना चाहिए।
जी।
50 साल के बाद बंद हो जाए, उसको मीनोपॉज जिसे हम कहते हैं।
जी बिल्कुल। और मैम एक चीज़ ये भी देखी गई है, मैंने कई लड़कियों में ये सुना है कि माहवारी के दौरान जैसे ही नहाती है, जबकि माहवारी के दौरान कहते हैं कि साफ़ सफाई ज़रूरी है, तो नहाना धोना होता है तो उसकी वजह से ज़्यादा रक्तस्राव होता है, ऐसा मानना है। क्या ये वास्तव में ऐसा होता है, सही है ये बात?
नहीं, ये भी सब भ्रांति हैं, तो पुराने समय की रूढ़िवादिता है।
जी।
क्यों जितना रक्तस्राव हो रहा है, आप जिससे कपड़े नहीं बदलेंगे, नहाएंगे नहीं, तो उससे और आपको इन्फेक्शन नहीं होगा।
जी।
तो ये भ्रांतियां हैं, रूढ़िवादिता हैं, इसको हमारे को दिमाग से निकाल लेना चाहिए। रोज़ स्नान करना चाहिए और रोज़ कपड़े बदलना चाहिए, ताकि उसको PID, pelvic inflammatory disease जैसी बीमारी जिसे कहते हैं, बाद में सर्विसाइटिस हो जाती है, सफ़ेद पानी लिकोरिया की बीमारियाँ हो जाती हैं, तो इन्हीं सब चीज़ों से तो होती हैं।
जी। हाँ।
इसीलिए गाँव के लोगों को अवेयर करना, उनको जागरूक करना बहुत ज़रूरी है। तो ये भ्रांतियाँ हैं केवल।
बिल्कुल मैम। और एक चीज़ ये भी पूछना चाहूँगी, जैसे आजकल हम देखते हैं बाज़ारों में कई तरह के पैड वगैरह मिल जाते हैं हमें इस्तेमाल करने के लिए, लेकिन ज़्यादातर लोग नहीं इस्तेमाल करते हैं क्योंकि बहुत सारे लोग नहीं भी करते हैं इसे इस्तेमाल। तो घर में जो कपड़ा इस्तेमाल करते हैं मैम, वो कैसा हो, किस तरह से उसकी साफ़ सफाई रखी जाए और उसको हम कितने घंटे तक इस्तेमाल कर सकते हैं?
मैं तो अगर आप मुझसे एक्सपर्ट ओपिनियन मांगेंगी, एक्सपर्ट एडवाइस मांगेंगी, तो मैं तो बोलूँगी कि बाहर की स्टेफ्री या जो भी अच्छे से पैड्स होते हैं उनको यूज़ करें, क्योंकि वो एंटीसेप्टिक होते हैं, प्रॉपरली जो ऑटोक्लेव्ड होते हैं, पैक्ड होते हैं, साफ़ सुथरे होते हैं, हाइजीनिक होते हैं।
जी। जी।
और घर के कपड़े, फिर भी अगर कोई इस तरह की व्यवस्था है कि नहीं हो पा रही व्यवस्था, तो घर में कोई भी कपड़ा आप लें जो सूती लें, साफ़ सुथरा होना चाहिए।
जी।
और जब भी आप उसको धोएं उसके बाद में उसको डिटॉल डाल करके जरूर सुखाएं। कोई एंटीसेप्टिक सोल्यूशन है, बीटाडिन, डिटॉल या सेवलॉन, वो डाल करके उसको सुखाएं और साफ़ सुथरा होना चाहिए, पूरा अच्छे से धूप में सूखना चाहिए ताकि उसके अंदर कोई फंगस ना करो, फंगल इन्फेक्शन वगैरह ना हो।
जी। और मैम, माहवारी के दौरान भी क्या कोई एक्स्ट्रा nutrition की ज़रूरत पड़ती है एक लड़की को, एक महिला को? उसका खान पान किस तरह का होना चाहिए इस दौरान?
खान पान तो ये पूरा ही होलिस्टिक जैसे हम कहेंगे, पूरा ही अगर हम बात करें तो खान पान तो हमेशा न्यूट्रिशियस होना ही चाहिए। मतलब उसमें आयरन, क्योंकि रक्तस्राव ज़्यादा होता है तो ज़्यादातर खून निकलता है, खून ही गिरता है, रक्तस्राव भी होता है, तो हीमोग्लोबिन की कमी होती है।
जी।
तो हीमोग्लोबिन का रिच सोर्स होता है आयरन। तो आयरन में सेब वगैरह होते हैं, सेब है, चुकंदर है, गाजर है, हरी सब्जियाँ हैं, ये खाना ही चाहिए। ये तो मेरे को लगता है वैसे भी रोज़ दिनचर्या में भी होना ही चाहिए। और अगर ऐसा कुछ है कि माहवारी के दौरान क्योंकि थोड़ी कमज़ोरी ज़्यादा लगती है, शरीर में फटीग हो जाती है, थकान होने लगती है, तो उस समय पे इन सब चीज़ों की मात्राएं बढ़ा दीजिए बस।
जी। जी। बिल्कुल मैम, तो ये तो रही पूरी माहवारी के दौरान हमने जो बातें करी, और इसके अलावा मैं ये भी चाहूँगी मैम, आप हमारी तमाम महिलाएं जो आपको सुन रही हैं उनके लिए क्या संदेश देना चाहेंगे?
संदेश मैं यही देना चाहूँगी कि एक तो भ्रांतियाँ, रूढ़िवादिता बिल्कुल दिमाग से निकालें। अब जैसे जैसे अवेयरनेस, टेक्नोलॉजी बढ़ रही है, तो टेक्नोलॉजी का ये नहीं कि अपने संस्कार को ख़त्म करें, संस्कार को अपने जीवित रखते हुए आगे जो नई चीज़ें हो रही है, एडवांसमेंट हो रहा है मेडिकल साइंस में, उसको भी सुनें और अपने जीवन में उसको धारण करें।
जी मैम, तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने तमाम चर्चा में भागीदारी करी, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद मैम।
धन्यवाद।